जैसा हम सबको पता है कि sports कारे इंडिया में काफी महँगी हैं तो आज मैं आपको एक क्रोडो के बजट में वो कारे बताऊंगा जो कि sports कारे आ जाती हैं तो जानते हैं इस वीडियो में टॉप लिस्ट प्रोवाइडर हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें नए नए वीडियो देखने के लिए जैग्वार एफ टाइब ये टूसलिटर लगजरी स्पोल्ट कार है और गाड़ी में दो पैट्रोल इंजनों को ऑफशन मिलता है एक तो टू लिटर पैट्रोल इंजन जो की 296.3 भी एचपी को जनरेट करता है दूसरा फाइफ लिटर पैट्रोल इंजन जो की 443 भी एचपी 1000 से शुरू होती है फिर नेक्स्ट कार आई है पोर्च 718 ये टूसलिटर कूप स्पोल्ट कार है काड़ी में दो पैट्रोल इंजनों को ऑफशन मिलता है एक तो टू लिटर पैट्रोल इंजन जो की 295 भी एचपी को जनरेट करता है दूसरे वाला 4 लिटर पैट्रोल इंज है जो कि 414 भी एचपी को जनरेट करता है गाड़ी की लुकिंग भी काफी अच्छी है और गाड़ी का डिजाइन और शेप दोनों ही काफी लाजवाब है इसमें भी ओर्टोमेटिक ट्रांसमिशन मिलता है और चार वैरियन के साथ ये इंडिया में मिलती है गाड़ी की जो कि 3 लिटर पैट्रोल इंजन है और 350 भी एचपी को जनरेट करता है ये इंजन गाड़ी की लुकिंग भी काफी अच्छी है जैसा आप देख सकते है और गाड़ी के इंजन की परफॉर्मेंस भी काफी लाजवाब है इसमें भी ओटोमेटिक ट्रांसमिशन और गाड़ी सिर एक तोर 2 लिटर पैट्रोल इंजन जो की 194 भी एचपी को जनरेट करता है दूसरा 3 लिटर पैट्रोल इंजन जो की 335 भी एचपी को जनरेट करता है ये काफी बेहतरीन कनवल्टिवल कार है इसकी लुकिंग भी काफी शानदार है और आटमेटिक ट्रांसमिशन मिलता है गा बेटा कंपनी की काफी बेहतरीन गाड़ी है वैसो ये गाड़ी स्पोल्ड कार नहीं लेकिन स्पोल्ड कार की ही टक्कर की कार है इसमें एक पैटरोल इंजन मिलता है जो की पैटरोल हाइब्रिड इंजन है जो की 211 पैस की पावर जनरेट करता है और गाड़ी में काफी बेहतरीन फीचर्स मिलते हैं जैसे इसमें सिर्फ एक ही वैरियेंट मिलता है जिसके कीमत 40,69,000 रुपे की है तो मैंना आपको ये पाँच वो कारे बताई है जो एक क्रोड रुपे के बजट मा आ जाती है और स्पोल्ड कार है आपको इनमें से सबसे बेहतरीन स्पोल्ड कार कौन सी लगती है मैं उस गाड़ी मैं आपको कारे जाती है झाती है